नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। भ्रष्टाचारी बचाओ अभियान चलाने वालों के बीच अब फिर से भगदड़ मचने वाली है, क्योंकि प्रधानमंत्री Narendra Modi ने जिस तरीके की बातें कही है, संकेत दिए हैं और इन लोगों को चेतावनी दी है, उससे अब आगे लग रहा है कि भ्रष्टाचार में शामिल सियासत करने वाली ये पार्टियां और परिवार दोनों पर अंकुश लगने वाला है। क्योंकि प्रधानमंत्री Narendra Modi ने इशारों इशारों में बाहरी तौर पर कहा और फिर बैठक के दौरान सख्त आदेश दिए कि भ्रष्टाचारी बचाओ अभियान करने वाली इन पार्टियों का खात्मा जरूरी है। जिन लोगों ने करप्शन को बढ़ा बढ़ाकर देश को लूटा है वो आज एक हो चुके हैं और ये बात कर रहे हैं कि प्रधानमंत्री Narendra Modi इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई करके राजनीतिक बदला ले रहे हैं। वो कैसा बदला है, जिस तरीके की जिक्र की गई है कि PM Modi ईडी और सीबीआई को छूट दे रखे हैं कि इनके विरोधी पार्टियों के ऊपर हमला करें। लेकिन ये जो सबसे बड़ा काल है वो है पारिवारिक सियासत करने वाली पार्टियां, यानी राजनीति में जो परिवारवाद चला है और ये जो पारिवारिक पार्टियां हैं ये सबसे बड़े जड़ है इस भ्रष्टाचार के, क्योंकि इसमें एक दो लोग जो परिवार के होते हैं उसके अलावा किसी और की सुनी नहीं जाती है। और जब भी ये भ्रष्टाचार करते हैं और भ्रष्टाचार के खिलाफ इनके एक्शन लिया जाता है तो इस पूरी की पूरी पार्टी को पीछे लगा देते हैं हंगामा करने के लिए कि अब ये पूरी पार्टी के ऊपर हमला है, किसी व्यक्ति विशेष के ऊपर नहीं। इसलिए उन्होंने बताया कि सबसे पहले जरूरत है इन आठ उन पार्टियों का, यानी कि परिवारों का जो भ्रष्टाचार में शामिल है, उनकी सियासत का खात्मा करना जरूरी है। और इन सारी की सारी पार्टियां जो है वो सबके ऊपर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगे हैं। इसलिए सीबीआई हो या ईडी हो, दोनों को खुली छूट है कि इन लोगों को जल्द से जल्द जेल के अंदर भेजो, गिरफ्तार करो। और ऐसे अड़तीस नेताओं की सूची भी तैयार की जा चुकी है जिसकी गिरफ्तारी एक के बाद एक धीरे धीरे होगी। PM Modi ने कहा कि जिस तरीके से कांग्रेस बार बार चिल्ला चिल्ला के कह रही है कि ईडी का दुरुपयोग किया जा रहा है, तो क्या ईडी का दुरुपयोग करके जो संपत्तियों को सीज किया गया है वो भी दुरुपयोग है या वो देश हित में है? क्योंकि 10 साल तक यूपीए वन और यूपीए टू की सरकार रही, जिसमें कांग्रेस के अलावा ये सारे के सारे भ्रष्टाचारी पार्टियों का गठजोड़ था, ये लोग उसको सहयोग भी दे रहे थे। लेकिन 2004 से 14 तक हुआ क्या?
क्या ईडी और सीबीआई का सही इस्तेमाल किया गया? ईडी का इस्तेमाल जो किया गया वो इतना अधिक था कि केवल 5000 करोड़ की संपत्ति सीज की गई 10 सालों में। 10 सालों में 5000 करोड़ की संपत्ति सरकार के स्तर पर सीज की गई जो भ्रष्टाचारियों की थी। जबकि अगर देखा जाए तो 2004 से लेकर 14 तक बड़े-बड़े घोटाले हुए, चाहे टू जी स्पेक्ट्रम घोटाला हो, एंथ्रेक्स घोटाला हो, वीवीआईपी हेलीकॉप्टर का घोटाला हो, अगस्ता वेस्टलैंड का घोटाला हो, या फिर घोटाला कोयला का भी हो, ये सारे के सारे बड़े-बड़े सैकड़ों हजारों करोड़ के घोटाले हुए, लेकिन संपत्ति कितनी सीज हुई? केवल 5000 करोड़ की 10 साल के अंदर। यही नहीं, ईडी ने केस भी दर्ज किए, वो सोच समझ के दर्ज किए, और जितने भी कोयला घोटाला से लेकर टू जी स्पेक्ट्रम घोटाला तक था, जो लाखों करोड़ का घोटाला माना जाता है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था कि सीबीआई अब सरकार के तोते की तरह काम करती है, क्योंकि उस समय की कांग्रेस की सरकार ने अपने गठबंधन सहयोगियों और अपने नेताओं को बचाने के लिए सीबीआई और ईडी के अधिकारियों का इस्तेमाल किया। इसलिए इन लोगों पर लंबे समय तक मुकदमा चलता रहा, कार्रवाई नहीं हुई, और इसलिए ये लोग आज बौखलाए हुए हैं, बिलबिलाए हुए हैं कि अब इनके ऊपर कार्रवाई कैसे हो सकती है, क्योंकि 10 साल में जो 5000 करोड़ रुपए की संपत्ति सीज की गई थी, उसमें अब कितने गुना का विकास हुआ है, वृद्धि हुई है, ये आंकड़े बता सकते हैं। क्योंकि 2014 के बाद 2023 तक में, यानी कि 9 साल के कार्यकाल में PM Modi के समय में इस बीच 1,10,000 करोड़ की संपत्ति सीज की गई है। 1,10,000 करोड़, जहां 5,000 करोड़ 10 साल में, वहां 9 साल में 1,10,000 करोड़ की संपत्ति सीज की गई है। यही नहीं, जो भगोड़ों की बात कांग्रेस और विपक्षी पार्टियां कर रही है, जिसके लिए बार-बार ये कहती है कि ये लोग भाग के बाहर चले गए हैं, इसने करप्शन किया था, तो क्या पंजाब नेशनल बैंक का 10,000 करोड़ का घोटाला Bharatiya Janata Party के सरकार में हुई थी? ये कितने समय से हो रही थी? क्या विजय माल्या को Bharatiya Janata Party ने प्रमोट किया था? ये सिविल एविएशन डिपार्टमेंट में कौन रखा था? कांग्रेस के समय में ही वो कमेटियों में रहा करते थे, राज्यसभा सदस्य बनाया गया। और आज ये स्थिति है कि जो 22,000 करोड़ रुपए का फ्रॉड का मामला इन लोगों पर चला है, उसमें से 20,000 करोड़ की इनकी संपत्ति सीज की जा चुकी है। यानी कि सरकार ने वो सारे घोटालेबाजों के ऊपर अंकुश लगा दी है, और इसलिए ये सारे के सारी पार्टियां आजकल परेशान है। और इन परेशान पार्टियों के लिए ये जरूरी है कि सबसे पहले खात्मा जो किया जाए वो इन पार्टियों में से चुन चुन कर उन पार्टियों की सूची तैयार करो जो कि परिवारवादी पार्टियां हैं और इसमें सबसे टॉप पर सबसे पहला नंबर नेहरू गांधी खानदान का ही आता है, परिवार का आता है। ये नेहरू खानदान के लोग जो गांधी सरनेम से आज उछल कूद मचा रहे हैं, इनके ऊपर सबसे पहले अंकुश लगाओ। और अभी तो राहुल गांधी को केवल दो साल की सजा हुई है, हो सकता है ये सजा पर स्टे भी लग जाए, लेकिन नेशनल हेराल्ड मामले में कहां जाएगा। इसके ऊपर कई और आरोप लगे हैं। सोनिया और राहुल गांधी के साथ ऐसी स्थिति होगी कि ये दोनों को देश छोड़कर भागना पड़ेगा, क्योंकि जेल की सलाखों में तो इसे जाना ही है, भेजना ही है। इन्होंने पूरे देश को जो लूटा है उसकी सजा इन लोगों को देनी ही पड़ेगी। कांग्रेस में जो परिवारवाद की राजनीति है उस पर ब्रेक लगाना जरूरी है और जब ये ब्रेक लगेगा तभी राहुल और सोनिया के इर्द गिर्द चक्कर लगाने वाले वो भ्रष्टाचारी नेता, चाहे तो शिव कुमार हो या चिदम्बरम हो या दूसरे इनके आसपास के नेता हों, जो लोग इनके संरक्षण में रहकर भ्रष्टाचार करते रहे हैं, उन लोगों के ऊपर भी कार्रवाई होगी। लेकिन इस लिस्ट में दूसरा नाम शरद पवार का भी आता है। पवार की परिवारवादी पार्टी का यह जलवा है कि महाराष्ट्र में करप्शन के मामले में तो आगे हैं ही, लेकिन इनके पूरे परिवार को राजनीति में सक्रिय किया गया है। भतीजा डिप्टी सीएम रह चुका है और साथ में खुद ही केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री रह चुके हैं, बेटी सांसद है, यहां तक कि पोता को भी विधायक सांसद बनाया गया है। हर जगह पर इनके परिवार का, इनके कुनबे के राजनीति में वर्चस्व है एनसीपी की, और ये वर्चस्व ही इनके करप्शन की जड़ है। इसलिए पवार परिवार के ऊपर भी हमला करना जरूरी है और इनको जो अभी कूद रहे हैं, उछल रहे हैं विपक्षी एकता के नाम पर, इनको सबसे ज्यादा डर इसी बात का है कि अब तक इनकी 1500 से ज्यादा करोड़ की संपत्ति तो सीज हो ही चुकी है और शरद पवार और अजीत पवार के ऊपर जो मामले हैं उन मामलों में कोऑपरेटिव बैंक घोटाला, सिंचाई घोटाला, ऐसे इतने घोटाले के मामले हैं। शुगर इंडस्ट्री पर जो जिस तरीके से कब्जा किए हुए हैं, कोऑपरेटिव में पूरी तरीके से इनके परिवार का जो वर्चस्व रहा है, उन मामलों में इन दोनों को पकड़कर जेल के अंदर भेजो, क्योंकि अभी तक तो सिर्फ पूछताछ की कार्रवाई चल रही थी। वहां से चलें तो तीसरा नंबर लालू परिवार का आता है, जो अभी भी कई घोटाले के मामले में हाल फिलहाल तक पूछताछ चल रही है, चाहे लैंड फॉर जॉब हो या फिर आईआरसीटीसी का घोटाला हो जो कैटरिंग सर्विसेज के लिए लालू यादव ने किया था। लालू यादव तो अभी जेल की सलाखों के पीछे हैं ही, भले ही कुछ समय के लिए बीमारी का बहाना बनाकर वो पैरोल पर बाहर है, जमानत पर बाहर है, लेकिन उनको सजा हो चुकी है। अब तेजस्वी और मीसा भारती जैसे लोगों की बारी है। ये पूरा का पूरा परिवार खानदान जो है वो कई तरीके से घोटाले में संलिप्त है। जो बीस तीस साल पहले जब राजनीति में एंट्री करने से पहले जिसकी पारिवारिक और घरेलू स्थिति सामान्य से भी नीचे थी, बीपीएल परिवार में आता था, वो 20-30 साल में सैकड़ों हजारों करोड़ का मालिक कैसे हो गया है, इस बात का इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए और हर एक घोटाला खुलना चाहिए, ताकि अब नंबर तेजस्वी यादव और उनके बहनें और भाइयों का भी होना चाहिए। इसके बाद नंबर आता है लालू यादव के बाद परिवारवादी पार्टियों में जो करप्शन को किसी भी तरीके से जड़ तक जमा चुका है, वो है ममता बनर्जी और केसीआर जैसे लोगों का परिवार। ममता बनर्जी भी अब परिवारवादी पार्टी बनती जा रही है। वो ममता बनर्जी जो राजनीति में इस स्तर पर आई थी कि वो अकेली हैं, शादी नहीं की हैं और इसलिए उनकी निष्ठा और ईमानदारी पर शक नहीं किया जा सकता है, लेकिन आज अभिषेक बनर्जी उनके उत्तराधिकारी बनने वाले हैं। उनके जितने आसपास के रिलेटिव हैं वो विधायक, मेयर, पंचायत समिति सदस्य बनते जा रहे हैं और इन सारे के सारे लोगों का कहीं न कहीं करप्शन में जड़ें जमी हुई है, जिसकी पार्टी के दूसरे लोग भी इन्हीं के रास्ते पर चलकर सैकड़ों करोड़ का करप्शन कर रहे हैं। इसी में आगे नंबर केसीआर का भी है, जो अभी इस भ्रष्टाचारी बचाओ अभियान में शामिल ही इसलिए हुए हैं उस कांग्रेस के साथ जिसके साथ इनकी स्टेट में दुश्मनी है, क्योंकि इनके बाप और बेटी दोनों के ऊपर करप्शन के मामले चल रहे हैं। के कविता शराब घोटाले में पकड़ी गई है। शराब घोटाले का लिंक अब जो पता चल रहा है उसमें साफ तौर पर कहा जा रहा है कि के कविता के ब्लैक मनी को व्हाइट मनी बनाने के लिए इन लोगों ने इस्तेमाल किया था समीर महेंद्रू, अरुण रामचंद्रन पिल्लई जैसे लोगों का, जो बिजनेसमैन हैं और इनके ब्लैक मनी को व्हाइट में तब्दील करते थे, और इसलिए शराब घोटाला में के कविता का नाम भी सामने आ रहा है। कल्पेश्वरम जो डैम है उसमें एक लाख करोड़ के घोटाले की बात चल रही है, जिसके लिए सीबीआई के पास शिकायत भी चल गई है और अभी तो बाकी है क्योंकि अभी केसीआर की सरकार है। जैसे ही सरकार खत्म होगी ऐसे कई मामले सामने आएंगे तेलंगाना में जिसमें केसीआर का पूरा का पूरा परिवार भ्रष्टाचारी हो गया है। जो केसीआर तेलंगाना के बनाने की मांग को लेकर भूख हड़ताल करते थे, आज अपने बेटे को, अपने बेटी को, सबको उस पार्टी का प्रमुख बना के रखे हैं और वहां इसीलिए पार्टी के अंदर विद्रोह चल रहा है। इस परिवारवादी पार्टी का भी खात्मा होना जरूरी है। इसके अलावा जो नाम है वो है दक्षिण भारत के ही करुणानिधि की पार्टी के, जिसके अभी प्रमुख एम के स्टालिन हैं। इनके परिवार का भी वर्चस्व तमिलनाडु की राजनीति में रहा है और करप्शन से घिरे हुए रहे हैं, चाहे कनिमोझी हो या फिर एम के स्टालिन हो। इन लोगों के करप्शन के खिलाफ भी अब ईडी और सीबीआई दोनों का दोनों प्रहार करने वाली है। इन लोगों के अलावा जो अभी सबसे ज्यादा एक्टिव नजर आ रहे हैं कश्मीर से दिल्ली आके, वो है अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती। ये दोनों ही दोनों पार्टियां जो जम्मू कश्मीर को लूट कर रख ली है और आज अब भ्रष्टाचार के मामले में कांग्रेस का साथ देकर भ्रष्टाचारी बचाओ अभियान का हिस्सा बने हुए हैं। इन लोगों के ऊपर एक नहीं कई मामले हैं और इन सारे मामलों में इनके लिए भी वही रास्ता होना चाहिए जो सिसोदिया के लिए तैयार किया गया है, यानी फारूक अब्दुल्ला हो या उमर अब्दुल्ला, चाहे क्रिकेट एसोसिएशन का घोटाला हो या फिर रोशनी एक्ट के तहत घोटाला किया गया हो, इन सब में जांच हो रही है और जल्द ही इनके खिलाफ बड़ा एक्शन भी होने वाला है। यानी सारे के सारे जो परिवारवादी पार्टियां हैं उसकी सूची तैयार है। और PM Modi ने साफ तौर पर कह दिया कि दो तरह के अभी राजनीति इस देश में चल रही है, एक राजनीति भ्रष्टाचारियों को बचाने की, दूसरी राजनीति देश विरोधी गतिविधियों की। यानी कि ये लोग कभी भी पॉजिटिव पॉलिटिक्स कर ही नहीं सकते, हमेशा निगेटिव पॉलिटिक्स करेंगे। चाहे राहुल गांधी की बात हो, वो देश के बाहर जाकर वहां पर भारत विरोधी अभियान चलाते हैं, लोकतंत्र की हत्या की बात करते हैं। ये अरविंद केजरीवाल है जो विदेशी एजेंट की तरह यहां पर उपयोग करता है अपने राजनीतिक वर्चस्व की, राजनीतिक अहमियत की। जिस तरीके से इसने कोविड के दौरान से लेके अब तक सारे के सारे वैसे ही विदेशी कंपनियों के इशारे पर काम किया है और अभी खालिस्तानी समर्थकों को बढ़ावा दिया है, वह देशद्रोही देश विरोधी गतिविधियों में शामिल रहा है। और इनके इस तरीके की राजनीति करने वाले और दूसरी तरफ भ्रष्टाचार की राजनीति करने वाले, इन दोनों के ऊपर तब तक प्रहार करना जरूरी है जब तक कि इनकी जड़ें खुद न जाए, जड़ें कट न जाए। ये जो बार-बार सड़क पर उतरकर हंगामा करते हैं कि ईडी और सीबीआई का गलत इस्तेमाल किया गया है, उनको सबके सामने नंगा करो और बताओ कि कैसे सीबीआई और ईडी ने इनके खिलाफ सबूत दिए और पूरी तरीके से इस अफवाह गैंग को नाकाम करने के लिए जरूरी है कि तथ्य और सबूत आंकड़ों के आधार पर इनके खिलाफ अभियान चलाया जाना चाहिए। लोगों को बचा, बताना चाहिए कि कैसे इन लोगों ने सालों तक देश को लूटा है और आगे भी चाहते हैं कि सरकार किसी की भी रहे, इन लोगों के ऊपर एक्शन ना हो। तो पूरा का पूरा एक्शन प्लान तैयार है और अब सूची भी तैयार हो गई है कि इन लोगों पर एक एक करके कार्रवाई होगी और धीरे धीरे एक एक नेता जो परिवारवादी पार्टियां चला रहे हैं, भ्रष्टाचार में शामिल हैं, इनको जेल की सलाखों के पीछे भेजा जाएगा। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।